Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल मध्य प्रदेश का जारी किया हुआ सैम्पल पेपर, जो कि उच्च गणित हायर मैथमेटिक्स है और ये है फाइनल परीक्षाओं के लिए। इसको हम अभी सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि ये जारी अभी हुआ है, नया नया पेपर है और हमारे सामने जो है हाफ ईयरली एग्जामिनेशन है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पर दो पार्ट में दिए गए हैं। देखिए, पहल मतलब हिंदी मीडियम में दिए गए हैं, मैं उसको इंग्लिश में भी कन्वर्ट कर दूंगा, don't worry. तो पहला क्वेश्चन वही अपना जो स्कीम है वो तो बोर्ड की ही चल रही है। आइए सही विकल्प चुन करके लिखिए। पहला दिया है sine inverse sine seven pi by x का मान कितना होगा। Sine inverse sine seven pi by x, देखिए तो ये जो है सेवन पाई बाई सिक्स दिया हुआ है, तो आप इसको कैसे लिखेंगे? आप जानते हैं कि साइन की प्रिंसिपल डोमेन जो होती है वो क्या होती है, minus pi by six से माइनस पाई बाई टू से लेके प्लस पाई बाई टू। तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स साइन, आप इसको लिख सकते हैं pi plus pi by six, okay. आप इसको क्या लिख सकते हैं, pi plus pi by six. और आप जानते हैं कि sine of pi plus theta जो होता है वो कितना होता है, minus sine theta. Sine pi plus theta is equal to minus sine theta हुआ करता है। इस तरीके से यहाँ पे आप ये पास क्या हो जाएगा, आपके पास ये हो जाएगा sine inverse sine of minus sine pi by six, ये हो जाएगा minus sine pi by six, जिसको लिख सकते हैं आप sine of inverse sine of minus pi by six, क्योंकि sine minus theta equal to minus sine theta. अब साइन से साइन इनवर्स कैंसिल हो जाएगा क्योंकि आपका प्रिंसिपल डोमेन में है, तो करेक्ट आंसर इसका आएगा माइनस पाई बाई सिक्स। अगला क्वेश्चन देखिए, tan inverse x minus cot inverse minus one. तो आप देखिए आपके पास फार्मूला क्या होता है, कॉट इनवर्स माइनस एक्स का फार्मूला होता है pi minus cot inverse x. तो यहाँ पे कॉट इनवर्स माइनस वन है, तो इसे आप क्या लिखेंगे, इसे लिखेंगे pi minus cot inverse one, तो ये हो जाएगा pi minus pi by four. Okay, आइए वैल्यू पुट करते हैं। तो टेन इनवर्स होता है पाई बाई फोर और माइनस लगाया और कॉट इनवर्स माइनस वन अभी आपने निकाला है pi minus pi by four, तो ये कितना हो जाएगा पाई बाई फोर, ये भी plus pi by four minus pi, मतलब pi by two minus pi, okay, क्योंकि pi by four forty five और ये भी फोर्टी फाइव, तो forty five plus forty five ninety, यानी पाई बाई टू और ये माइनस का पाई, तो आंसर आएगा माइनस का पाई, ओके, माइनस का पाई बाई टू, सॉरी, तो आंसर है माइनस का pi by two, B option. चलिए अगला क्वेश्चन डायरेक्टली बुक के क्वेश्चन से है। If A and B दो उपयुक्त कोटि के आव्यूह है, मतलब मैट्राइसेस है, तो ए बी का ट्रांसपोज क्या होगा? डायरेक्टली फार्मूला रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है। ए बी का transpose equal to B transpose into A transpose, उल्टा रूल लगता है इसमें, B transpose into A transpose. चलिए अगला क्वेश्चन है, ए और बी स्वतंत्र घटनाएं हैं तो ए पी ए बराबर दिया है 0.3 एंड 0.4। तो मैंने बताया था इंडिपेंडेंट इवेंट के लिए क्या रूल होता है, P A intersection B is equal to होता है P A into P B.
सो सिंपल, क्या करेंगे भाई साहब आपने इसमें 0.3 मल्टीप्लाई बाई 0.4 आंसर आ जाएगा 1.2। ओके, ओहो क्या कर दिया भाई, 0.12 इंडिपेंडेंट। ओके, ये इंडिपेंडेंट इवेंट है तो आंसर कितना आ जाएगा 0.12। इसको तोड़ लिया गया है, 0.12 का डेसिमल में कर लिया गया क्योंकि आंसर मैच नहीं हो सकता है। तो बारह बटे सौ काटिए दो से छः बार, और ये कितने बार गया पचास बार, तो छः बटे पचास अभी भी नहीं आया है। काट दीजिए दो से तीन बार और पचास को पच्चीस बार, तो करेक्ट आंसर हो गया तीन बटे पच्चीस। चलिए अगला सवाल अवकल समीकरण यानी कि डिफरेंशियल इक्वेशन से ये कह रहा है d by d x plus p y equal to q में समाकलन गुणांक क्या होता है। भाई साहब बहुत ही रद्दी क्वेश्चन, ई की पावर पी डी वाई होगा क्योंकि इंटीग्रेशन वाई के टर्म में है तो ये होगा ई की पावर पी डी वाई, अगर एक्स होता तो एक्स के टर्म में होता, और अभी ये होगा क्या ई की पावर पी डी वाई। चलिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन भाई एक नंबर के लिए। कह रहा अगर एल एम एन दिक्कत जाए है तो एल एम एन में सही संबंध, देश का बच्चा बच्चा इसका आंसर दे सकता है। L square plus M square plus N square equal to कितना होगा वन, क्योंकि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equal to one. लीजिए भाई मजे की बात यह है पेपर में इंग्लिश वर्जन भी है भाई साहब, तो सीबीएसई वालों के लिए भी मौज हो गई, मौज हो गई। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी में भी इंग्लिश में भी दोनों देखेंगे, इंग्लिश वाले इंग्लिश का ध्यान देंगे। यदि एफ एक्स से वाई में कोई एक एक ही फलन है, मतलब भाई साहब वन वन फंक्शन है, तो वन वन फंक्शन में f x one f x two equal है। मैंने ट्रिक में आपको बताया था अगर पापा इक्वल है तो बेटे भी क्या होंगे इक्वल, इसका मतलब x one equal to x two. Clear हो गया। अगर दोनों के आउटपुट इक्वल हैं तो इनपुट भी क्या होंगे इक्वल। कॉस इनवर्स एक्स का मुख्य मान कहाँ से कहाँ होता है भाई साहब, रट गई होगी इसकी रेंज जीरो से लेके पाई, जीरो से लेके पाई। चलिए फिलहाल बीच में विद्यार्थी का मैसेज आया, हम देखेंगे क्या मैसेज आया भाई साहब। कृष्णकांत ने हैंड रेस किया। कृष्णकांत जी बोलिए क्या डाउट है यहाँ पे आपको?
सर आपने अभी जो एक ऊपर बताया d y by d x plus p y equal to q,
हाँ
तो सर इसका आंसर तो होगा ना क्या नाम है सर ए ए सर।
क्या होगा ए? अच्छा देखिए आप ए, ए की पावर पी डी एक्स कब होता है, d y d x plus p y equal to q. ओ बिल्कुल सही कह गए, मैं, मैंने गलती कर दी यहाँ पे। Thank you Krishnakant, very good very nice. यहाँ पे y की फॉर्म में डिपेंडेंट वेरिएबल y है, तो दोस्तों गलती हो गई मुझसे यहाँ पे जल्दबाजी में। इसका करेक्ट आंसर e की पावर पी डी एक्स होगा। ई की पावर पी डी वाई तब होता है जब आपके पास नीचे d x by d y होता है। तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर जानकारी दे देता हूँ। अगर आपके पास इक्वेशन होता है d x by d y, अगर आपके पास इक्वेशन होता है d x by d y plus p x equal to q, तब आपके पास जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर बनता है वो बनता है ई की power integration P D Y, क्योंकि यहाँ पे देखिए कौन है, ये वाई है यहाँ पे, ओके। बट फिलहाल ये x का है तो यहाँ पर जो इंटीग्रेशन बनेगा I F बनेगा, वो बनेगा ई की पावर पी डी एक्स, क्योंकि ये x के पदों में अब समाकलन हो रहा, अवकलन हो रहा है, तो यहाँ भी x के पदों में ही समाकलन होगा या इंटीग्रेशन होगा, ओके। चलिए अब ठीक है कृष्णकांत, कोई दिक्कत तो नहीं है ना?
No sir.
बहुत अच्छा आपने ध्यान दिया, वेरी गुड इसके लिए। कंप्लीट। अगला क्वेश्चन है A equals to A I J M cross N है तो ए ट्रांसपोज क्या होगा? देखिए भाई साहब, the value of A dash when A equals to A I J M cross N, आपको बताना है कि ए डैश की वैल्यू बतानी है। तो देखिए इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है, कुल मिला के मैट्रिक्स की, मैट्रिक्स का जनरल फॉर्म आपको दिया हुआ था ए आई जे और आपको ये ट्रांसपोज बताना है। देखो ऐसा क्वेश्चन आता है ना, अच्छे अच्छे बच्चे घूम जाते हैं। कह रहा है A equal to A I J M cross N है तो ए ट्रांसपोज क्या होगा, ए का परिवर्त आव्यूह क्या होगा, ट्रांसपोज मैट्रिक्स क्या होगा। तो आप लोग जानते हैं कि ए जे आई, क्यों? क्योंकि जो कॉलम होता है वो रो बन जाता है, जो रो होती है वो क्या बन जाती है, कॉलम बन जाती है, और ऑर्डर भी चेंज होता है, एम क्रॉस एन किसमें बदल जाएगा, एन क्रॉस एम में। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसका आंसर नोट कर लीजिए, काफ़ी बच्चे इसका आंसर गलत करके आएँगे। ओके चलिए देखते हैं भाई साहब अगला। देखो एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, कॉट रूट एक्स का डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में करना है तो बच्चा बच्चा कर लेगा। कॉस का कितना होता है, माइनस साइन रूट एक्स, और फिर रूट एक्स का करेगा तो one upon two root x. गलती से रूट एक्स रूट एक्स को काट मत देना क्योंकि रूट एक्स उसके एंगल में है और नीचे इसके अपॉन में है। चलिए अगला क्वेश्चन, भाई हिंदी में आ जाओ नहीं तो हमारे दर्शक नाराज हो जाएँगे। चलिए भाई साहब ये हो गया। यदि फलन एफ एक्स वाई में आच्छादन फलन हो तो इसके लिए सहप्रांत का मान परिसर के बराबर होगा। भाई साहब क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है कि अगर कोई ऑन टू फंक्शन होगा तो ऑन टू फंक्शन में मैंने बताया था छा गए, क्या बताया था मैंने, छा गए। ऑन टू फंक्शन में जो यहाँ पर क्या होता है, कोडोमेन, कोडोमेन यानी कि परिसर जो होता है, ओके, वो किसके इक्वल होता है, रेंज के इक्वल होता है। मतलब जितने लोग गए थे बाराती बन के, सबके सब दूल्हा बन के वापस आते हैं, बाराती ही दूल्हा है, ये ट्रिक मैंने बताई थी आपको। तो परिसर रेंज के इक्वल होता है, तो इसमें codomain and range are equal, very simple. अगला क्वेश्चन क्या बताना है भाई साहब, अगला क्वेश्चन बताना है कि वेक्टर ए की डायरेक्शन में मात्रक सदिश, मात्रक सदिश मतलब इकाई सदिश, so simple, A cap equal to vector A upon mod A, unit vector बताना है। अगला, अगर आव्यूह ए और बी एक दूसरे के व्युत्क्रम होंगे, यदि A B into B A, अब भाई साहब अगर व्युत्क्रम है तो ए इंटू बी, अगर आपका उल्टे से मल्टीप्लाई किया जाए तो क्या आएगा, आई। अगर आप कोई नंबर एक्स हो और आपके उल्टे वन अपॉन एक्स से मल्टीप्लाई किया जाएगा वन आएगा, बट मैट्रिक्स की भाषा में वन को क्या बोलते हैं, आई, तो इसका आंसर कितना होगा, आई। चलिए जी, ये क्वेश्चन तो आता ही आता, आपको हर बार बता रखा है मैंने। अब देखिए सबसे पहले इंटीग्रेशन है one upon d x upon x square plus A square. बोलो जी माइक ऑन करके इसका आंसर क्या होगा बताइए, A B C D E में बोलिए, फर्स्ट का क्या होगा,
B.
D. Okay, कोई जुड़ने की कोशिश कर रहा क्या, नहीं। चलिए तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा डी, आपका डी। हाँ भाई गलत कह रहे हैं आप, डी नहीं, B, B answer correct answer है, तो पहले का बी हो गया।
B B B B sir B B.
टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है बोलिए,
Log sine x.
Log sine x नहीं होता है, लॉग सेक एक्स होता है, पहला हो जाएगा लॉग सेक एक्स।
Sec x sir पहला पहला सर पहला।
चलिए a square minus x square का इंटीग्रेशन बहुत ही फेमस इंटीग्रेशन है, बोलिए क्या होता है? कंफ्यूज होंगे आप लोग डी में और F में।
One upon two log x a plus x upon a minus x.
Exactly exactly, बिल्कुल सही है, one upon two a log D वाला बिल्कुल सही है, तीसरे का डी हो गया। चौथे वाले एक्स ई की पावर एक्स इसको सॉल्व करना पड़ेगा, थोड़ी देर के लिए होल्ड कर देते हैं। D x upon x square minus a square बताइए क्या होगा?
अपना F
One upon two a log x minus a upon x plus a.
F.
अच्छा साइन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा देखिए,
Sir E.
Sine square x का इंटीग्रेशन ई हो जाएगा, ओके, और एक्स ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन ये हो जाएगा। चलिए बताइए कोई डाउट है, किसी को कुछ पूछना है इसमें, कोई सा क्वेश्चन पूछना है क्या? बन जाएगा सभी से ना, आगे बढ़े क्या?
Yes sir.
चलो वेरी नाइस भाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा प्रत्येक का एक शब्द में उत्तर लिखिए, वन वर्ड में उत्तर लिखिए भाई साहब, आपको बताना है इसका एक शब्द में आपको मान बताना है। पहला क्वेश्चन है tan inverse x plus tan inverse y when x y is greater than one. Okay, tan inverse x plus tan inverse y when x y is greater than one, x is greater than zero and y is greater than zero. चलिए इसका कॉपी में से मान, ये बुक एनसीईआरटी खोलिए, एनसीईआरटी से देख करके इसका मान देखिए। गलत, पाई बाई टू बोल रहा कोई बच्चा, गलत है उसका मान। क्वेश्चन क्या है, टेन इन, हाँ
Pi plus sir pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y.
Very good बेटा, बहुत अच्छा जवाब है तुम्हारा, बिल्कुल सही है। पाई प्लस है tan inverse x plus y upon one minus x y, ये इसमें याद रखिएगा, इसमें पाई प्लस पे जाता है। अगर आपका x y less than one होता तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर एक्स इंटू वाई, अगर x into y less than one होता है तो tan inverse x plus tan inverse y की जो वैल्यू होती है वो जाती है tan inverse x plus y upon one minus x y. But यहाँ पे क्या कह रहा है, x y greater than one है, okay, x y greater than one है तो जो tan inverse x plus tan inverse y की वैल्यू जाती है वो जाती है पाई प्लस, याद रख लीजिएगा, pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y. ये आपके एन सी ई आर टी का भी कंसेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे गलती करते हैं इसमें। एक क्वेश्चन भी है इसमें, tan inverse one plus tan inverse two plus tan inverse three equal to pi करके आता आंसर, याद है वो क्वेश्चन?
तीन तीन वैल्यू हाँ।
हाँ, tan inverse one plus tan inverse two plus tan inverse three का जो आंसर आता है वो पाई प्लस कुछ करके आता है, जो भी ये क्वेश्चन मेरे को याद नहीं है राइट now, वो देख लीजिएगा आप लोग। चलो भाई come back to the point. अगला क्वेश्चन कह रहा है, लो भाई हिंदी पे आ जाओ, ये पहला हो गया। अगला कह रहा है ए आई जे कोई वर्ग आव्यूह है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, तो एम और एन के बीच में रिलेशन। लो भाई बड़ा चिंदी क्वेश्चन दिया है। वर्ग आव्यूह के लिए एम और एन क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, जितने रो उतने कॉलम भाई साहब। अगला क्वेश्चन महाचिंदी question, cos square theta plus sine square theta equal to कितना होगा, वन हो जाएगा। X minus y equal to pi है तो d y by d x, भाई साहब जड़ दो डिफरेंशिएशन, वाई को इधर ले आइए तो प्लस वाई हो जाएगा, इसका आंसर आएगा वन।
देख लीजिए यदि करना हो तो आप कहेंगे सर इसको करा दो। X minus pi equal to y हो जाएगा, d y by d x equal to x का डिफरेंशिएशन वन और पाई का कितना जीरो। आंसर आ गया। X d x by d y plus x में अपना कॉस वाई में स्वतंत्र चर लिखो। बोलो भाई क्या है स्वतंत्र यहाँ पे, एक्स है कि वाई है? सोच के बताओ इसमें स्वतंत्र चर क्या है। स्वतंत्र चर independent variable, d x by d y plus x equal to cos y. इतने टाइम में तो हजार बार आंसर आ जाना था भाई साहब, बिल्कुल गलत।
X X
स्वतंत्र चर यहाँ पे एक्स नहीं है, देखिए d x by d y लगा हुआ है, जिसका अवकलन होता है वो परतंत्र होता है, जिसके सापेक्ष में होता है वो स्वतंत्र होता है भाई साहब। तो यहाँ पे सापेक्ष में कौन है, वाई है, तो यहाँ पर जो स्वतंत्र चर होगा वाई होगा। देख लीजिए, याद करिए, आप लोग को भी पता होगा भाई साहब, जल्दबाजी में आपने गलती कर दी है। अगर आपके पास कोई फलन होता है y is equal to f x, तो ये कहलाता है स्वतंत्र इंडिपेंडेंट, और ये कहलाता है परतंत्र यानी कि डिपेंडेंट। बोलो सबको पता है कि नहीं पता? और इसके बाद आप करते हो डी बाई डी एक्स, मतलब y का अवकलन x के सापेक्ष। अरे भैया y का अवकलन x के सापेक्ष, जिसके सापेक्ष करोगे वो मुक्त ही तो होगा, वो स्वतंत्र ही तो होगा, तो ये इंडिपेंडेंट होता है। ओके, याद आया? यहाँ पर क्वेश्चन में क्या है, d x by d y, तो ये है डिपेंडेंट यानी कि परतंत्र, और ये है स्वतंत्र। बोलो समझ में आया, हाँ या ना? चलो ठीक है भाई साहब, अगला क्वेश्चन कौन सा हो गया, स्वतंत्र परतंत्र डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट। देखो इंग्लिश में what is independent variable है, independent variable is here what, y. Okay now next question, f x equal to cos x अंतराल जीरो से पाई के बीच में किस प्रकार का फलन है, वर्धमान और ह्रासमान। Which type of the given function f x equal to cos x is between zero to pi, it is increasing और डिक्रीजिंग। बेटा काय को mix maximum minimum increasing decreasing लगाना, होशियार बच्चा सीधे ग्राफ बनाएगा जीरो से पाई के बीच में। ये देखिए जी भाई साहब, कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन और कॉस पाई की वैल्यू कितनी होती है माइनस वन। देखो वैल्यू घट ही रही है, बढ़ नहीं रही है, तो कैसा फंक्शन होगा ये, डिक्रीजिंग होगा। कैसा फंक्शन होगा ये, डिक्रीजिंग। सो जीरो से पाई में ये जो फंक्शन होगा अपना कैसा होगा, डिक्रीजिंग होगा। ओके, सो जीरो क्लोज है तो जीरो क्लोज से लेके पाई क्लोज में कैसा फंक्शन होगा, डिक्रीजिंग। चलिए नोट कर लीजिए। अब एक चीज़ याद रखिएगा कि यदि यहाँ पर, क्योंकि एक्चुअली जीरो पर इंक्लूड है, रेस्ट कर रहा है फंक्शन, और वन पर भी रेस्ट कर रहा है, मतलब ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं है, एक दिष्ट ह्रासमान नहीं है, ये सिंपल डिक्रीजिंग फंक्शन है। कैसा है, सिंपल, क्योंकि ये दो पॉइंट है इनमें ये आराम कर रहा है। क्या कर रहा है, आराम कर रहा है। बोलो जी आ गया समझ में ना, तो ये हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है क्या, अगला क्वेश्चन ट्रू फॉल्स। लो जी ट्रू फॉल्स आ गए हैं। पहला, पहला क्वेश्चन है, यदि किसी सारणिक के कोई दो स्तंभ के अवयव समान हो तो सारणिक का मान शून्य होगा। भाई बिल्कुल सही बात है, अगर कोई डिटर्मिनेंट आपके पास दिया हुआ है और उसके दो रोज और दो कॉलम जो भी हैं कोई भी आइडेंटिकल हैं, A B C A B C, तो दुनिया जानती इनकी वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। भाई ये भी एक घटिया टाइप का क्वेश्चन। अगला, फलन एफ एक्स अंतराल आई में वर्धमान फलन होगा। भाई वर्धमान फलन कब होगा, एक्स वन से बड़ा एक्स टू है। चलो भाई साहब किसी ने जुड़ने की कोशिश करी है, जोड़ते हैं भाई साहब उनको। ओके, दीक्षा सिंह। चलिए तो देखिए किस तरीके से काम करेगा यहाँ पर ये फलन। कह रहा है कि अगर कोई फलन एफ एक्स आई अंतराल में वर्धमान होगा, x one less than x two, इसका ग्राफ बनाइए, एक्स वन से बड़ा एक्स टू है, मतलब वर्धमान फलन है, ये एक्स वन है और एक्स टू बड़ा है, मतलब एक्स वन पीछे रहेगा एक्स टू बड़ा रहेगा, और एफ एक्स वन बड़ा है एफ एक्स टू छोटा है। लो उल्टा हो गया भाई साहब, एफ एक्स वन बड़ा है मतलब फलन पहले बड़ा था और बाद में छोटा है। बताओ कैसा दिख रहा है, इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग है?
Increasing.
डिक्रीजिंग है। और यहाँ पर क्या बोल रहा है, इंक्रीजिंग, तो बोलो ये ट्रू हुआ कि फॉल्स?
False.
तो ये हो गया फॉल्स। समझ में आया बच्चों कि नहीं आया? एक बार बोलिए सभी लोग। नहीं आया। चलो देखो एक बार फिर से बताता हूँ। देखिए आपके पास कह रहा है कि दो पॉइंट है, एक है एक्स वन और एक है एक्स टू, और x two greater than x one है, मतलब एक्स टू की वैल्यू ज़्यादा है, एक्स वन की वैल्यू कम है। और कह रहा है जो फंक्शन है, फंक्शन में एफ एक्स वन ज़्यादा था। क्वेश्चन कह रहा था एफ एक्स वन बड़ा था और एफ एक्स टू छोटा है। देख लो भाई क्वेश्चन में एफ एक्स वन बड़ा था और एफ एक्स टू छोटा है, है ना। तो एफ एक्स वन बड़ा था, एफ एक्स टू छोटा, मतलब ग्राफ कुछ इस तरीके से आ रहा है। अब कह रहा है इस ग्राफ को देख करके कि बताओ ये इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग है। यार कोई भी देख के बता सकता है ये डिक्रीजिंग है, बोले तो हिंदी में ह्रासमान। बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
सर।
यस। हाँ भाई श्री, क्लियर हुआ नहीं हुआ?
Yes sir.
ओके बेटा, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हो गया जी अगला क्वेश्चन, यदि घटनाओं ए और बी के लिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन दे देखो अभी अभी मैंने कराया भी ये क्वेश्चन क्लास में एक दिन। यदि घटना ए और बी के लिए A is the subset of B हो तो P A upon B equal to P A. सही बात है कि गलत बात है? क्या कह रहा है कि A is the subset of B हो तो पी ए अपॉन बी आपको निकाल करके देना है। Okay, so in English there are two event A and B and A is the subset of B, तो पी ए ए अपॉन बी कितना होगा? आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या कह रहा है मेनली, मेन ये बात कह रहा है कि A is the subset of B, मतलब बी के अंदर कौन बैठा है, ए बैठा है, और आपको निकाल करके क्या देना है, आपको निकाल करके देना है पी ए अपॉन बी। तो probability A by B equal to होता है P A intersection B upon P B. देखो जी भाई, तो दस रुपए के सिक्के के अंदर अगर पाँच रुपए का सिक्का बैठा है तो कॉमन क्या आएगा, पाँच रुपए का सिक्का। ओके, तो पी ए बाई बी, तो यहाँ पर अपने पास में A is the subset of B, A is the subset of B, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा पी ए और नीचे कितना आ जाएगा पी बी। जरा क्वेश्चन देखते हैं भाई साहब, ये कह रहा है P A upon B equal to P A, गलत हो गया ना, मतलब स्टेटमेंट फॉल्स है, तो इसका आंसर क्या है, ट्रू है कि फॉल्स है? फॉल्स है, ठीक है ना, यस। तो अगर ये हमसे बोलता पी बी बाई ए, हाँ, तो देखिए फिर हम क्या लेते हैं ऊपर, ऊपर हम लेते हैं number of element B intersection A upon कितना, एन ए, तो बी और ए का कॉमन कितना आ जाता, ए अपॉन कितना, ए, क्योंकि देखो यहाँ पे छोटा सेट ए है, समझ में आया ना, छोटा सेट क्या है, ए है, तो ऊपर भी आ जाता ए और नीचे भी कितना आ जाता ए, तो कैंसिल हो जाता, तो यहाँ पे कितना आंसर आ जाता, वन आ जाता ना। एक मिनट, हाँ ये किस तरीके का आंसर दे रहा भाई, equal to P A, is equal to P A, probability of B intersection upon A, P A, तो पी ए तो हो ही नहीं सकता भाई, ठीक है ना, probability A conditional B, A intersection B upon B. चलिए तो ये गलत है कुल मिला के इसका आंसर। ओके, ये वाला भी क्या हो गया, गलत हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, vector A equal to K vector B, तो ए और बी संरेख सदिश होंगे, बिल्कुल सही बात है। अगर दो वेक्टर में रिलेशनशिप होती है A equal to K vector B, तो एक दूसरे का कुछ गुना होता है, तो ये बिल्कुल सही बात है, ये एक दूसरे के क्या होते हैं, संरेखीय सदिश होते हैं। हम्म, समानांतर सदिश भी होंगे और समरेखी सदिश भी होंगे, क्योंकि समानांतर सदिश केवल समरेखी सदिश होते हैं। अगला क्वेश्चन है, समान परिमाण वाले दो सदिश सदैव समान सदिश होते हैं। बिल्कुल नहीं, कोई जरूरी नहीं है। जैसे आई कैप है और जे कैप है, ये दोनों सदिश समान परिमाण मतलब मैग्नीट्यूड दोनों का सेम है, रिजल्ट दोनों का जो मैग्नीट्यूड है सेम है। कैसे, mod I cap equal to one होता है और mod J cap equal to भी कितना होता है, वन। तो दोनों के मैग्नीट्यूड तो सेम है, मगर दोनों वेक्टर सेम वेक्टर नहीं कहे जा सकते हैं। मतलब आप इनको आई कैप को जे कैप के इक्वल नहीं बोल सकते हो, क्योंकि आई कैप अलग जाता है, जे कैप अलग जाता है। वेक्टर के सेम होने के लिए डायरेक्शन भी सेम होनी चाहिए, तो यहाँ पे डायरेक्शन सेम नहीं है। तो दो, दो समान परिणाम परिमाण वाले सदिश सदैव समान सदिश होते हैं, ये बात बिल्कुल गलत है। अगला, F x equal to X square N से एन के लिए फलन एकेकी तथा आच्छादक है। कह रहा है एकेकी तो है और आच्छादक है। एन से एन में, नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में एकेकी है और आच्छादक है। आइए देखते हैं क्या ये एन से एन में एकेकी और आच्छादक है। थोड़ा सा इस पर मेहनत करनी पड़ेगी हमको। आइए, तो फंक्शन क्या है, देखिए फंक्शन अपने पास है एन से लेके एन में जा रहा है और f x equal to X square है। ओके, तो देखिए वन पर इसका स्क्वायर कितना मिलता है? टू, ओके, और टू पर इसका स्क्वायर कितना मिलेगा? फोर। तो ये बात तो सही है कि हर वैल्यू पर आपको कुछ ना कुछ देगा, मतलब ये एक एक ही तो है, ये फलन आपके पास जो है एक एक ही तो है, परंतु आच्छादक इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर तीन आएगा और तीन किसी का वर्ग नहीं होता, मतलब किसी के लिए आपको तीन नहीं मिलेगा, तो ये फंक्शन एक एक ही तो हो जाएगा, परंतु ये फंक्शन आच्छादक नहीं होगा, मतलब वन वन तो हो जाएगा बट ऑन टू नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर इसका लिखिए one one but not onto. चलिए तो बच्चों मेरी बारी तो हो गई पूरी, अब आपकी बारी। इतने में से कौन सा क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आया बताइए। ऑब्जेक्टिव में पूरे कर लिए हैं, इनमें से ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो आपको नहीं समझ में आया तो मैं एक बार दोबारा आपको बता दूं, बताइए जल्दी से, बोलो भाई, है कोई डाउट? हेलो <clears throat> बेटा,
सर आधी क्लास में तो मैं था ही नहीं।
अच्छा आधी क्लास में आप नहीं थे, कोई बात नहीं, तो इसका वीडियो बन रहा है, आपको बैकग्राउंड में इसका पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन अपन ने लगवाए हैं, ये बोर्ड्स का भेजा हुआ सैम्पल पेपर है और इसको अपन देख लेंगे। चलिए तो अब इसके बाद काफ़ी सारे क्वेश्चंस इसमें दिए गए हैं, फोर मार्क्स के, I hope आप इसको करेंगे। जैसे ये क्वेश्चन दिया गया है कि, कि दिखाइए कि, दिखाइए कि वन टू थ्री में दिया गया रिलेशन एक स्वतुल्य संबंध नहीं है, मतलब एक रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं है। तो बहुत ही सिंपल हो गया यहाँ पे, आपको पता है कि वन टू थ्री में रिफ्लेक्सिव रिलेशन होने के लिए पहली चीज़ सबसे पहले क्या है, रिफ्लेक्सिव के लिए खुद का खुद से रिलेशन होना चाहिए। तो यहाँ पे जो वन है, one is not related with one, okay, two is not related with two and three is not related with three. तो बहुत ही घटिया टाइप का क्वेश्चन, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, ये आपने बता दिया। दो मार्क्स इसमें आप उड़ा के लेके जाएंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है दिखाइए कि वास्तविक संख्या के समुच्चय R A comma B, A is less than B एक सममित संबंध नहीं है। सममित मतलब A less than B, B less than A. तो चलिए ए लेस देन बी है तो बी लेस देन ए भी होना चाहिए, तो बहुत ही सिंपल है भाई, आप तीन और चार ले लीजिए। तो क्लियर दिख रहा है कि तीन लेस देन और इक्वल टू फोर, क्योंकि लेस तो प्रॉपर्टी शो कर रहा है, कम तो है, बट यहाँ पे लिखेंगे चार is greater than और इक्वल टू थ्री होगा, इसलिए ये इसका उल्टा है, चार लेस देन और इक्वल टू थ्री नहीं हो रहा है, इसका मतलब एक ऐसा संबंध है सिमेट्रिक नहीं है, सममित नहीं है ये, तो अतः ये सममित संबंध नहीं है। बोलिए बन जाएगा बच्चों। चलिए तो इन क्वेश्चंस को मैं बाकी आपको होमवर्क दे रहा हूँ। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चंस बाकी के पूरे मैंने आपकी शीट ग्रुप में डाल दी है और ये बाकी के क्वेश्चंस इनको होमवर्क करके लेके आइए।
Yes sir.
पार्ट टू में इनके पूरे सोल्यूशन को अपन डिस्कस करेंगे। आज मैंने पार्ट वन कराया है, उम्मीद करते हैं कि और भी बच्चे पार्ट टू में जुड़ेंगे। आपका बहुमूल्य और कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। ये वीडियो कुछ ही समय में आपके व्हाट्सएप, यूट्यूब में अपलोड कर दिया जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को साझा कीजिए। ये हल है माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश द्वारा जो अभ्यास हेतु सैम्पल पेपर भेजा गया है हायर सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2022-23 का, उसका हम हल करवा रहे हैं। एक बार फिर से पुनः आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।